साथियों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का बहुत पावरफुल टूल है Pivot Table, लेकिन Pivot Table के अंदर जब तक हमने add data to data model नहीं सीखा तो हमने समझ लो Pivot Table का कुछ भी नहीं सीखा। Add data to data model के ज़रिए हम एक Pivot Table पे दो टेबल्स को, दो डाटा को एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं। किस प्रकार हम उनका रिलेशन बनाएंगे, कैसे हम दो टेबल्स के ऊपर एक Pivot Table लगाएंगे, ये सारा जानेंगे इस वीडियो में। तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। चलिए सीख लेते हैं। देखिए, मेरे पास यहाँ पे दो प्रकार का डाटा है। डाटा आपके पास भी हो सकता है, अलग-अलग डेटा हो सकता है। तो मैंने दो प्रकार से लिया है। सबसे पहले तो देखो यहाँ पे मेरे पास कुछ प्लेयर्स नेम है, कौन सा प्लेयर कौन सी टीम से खेल रहा है, कौन कौन से सेशन में खेल रहा है, ठीक है। इसी प्रकार दूसरी सीट मैंने बनाई है इन प्लेयर्स की, जितने भी प्लेयर्स हैं इनकी पेमेंट की, इनकी पेमेंट करी है, अलग-अलग टाइम पे पेमेंट करी हुई है, एक बार की पेमेंट नहीं है। जैसे यहाँ पे एस जैक्सन है, 25 पेमेंट है, और देखते हैं आगे चल के एस जैक्सन देखो 25 यहाँ पे है। इस प्रकार से ये मल्टीपल पेमेंट्स हैं, ठीक है। अब जब हम यहाँ पे कोई भी एम आई एस तैयार कर रहे हैं, कोई डैशबोर्ड तैयार कर रहे हैं, तो हमने क्या देखना है, हमने देखना है कौन सा प्लेयर कौन सी टीम में खेल रहा है, या फिर किस टीम में कौन-कौन से प्लेयर खेल रहे हैं, कौन-कौन से सेशन में खेले हैं। तो हम Pivot Table ले लेते हैं। अब Pivot Table के साथ साथ हमने जैसे इसके ऊपर Pivot Table लगाया और हम चाहें कि उसके अंदर इनकी सैलरी भी इंक्लूड हो जाए, जबकि सैलरी तो सेकंड शीट के अंदर है, ये दूसरी फाइल के अंदर भी हो सकती है, तब हम किस प्रकार से ऐड करेंगे। या फिर इस तरह का डेटा आपके पास कि आपके पास कुछ सेल है, पर डे की सेल है या पर मंथ्स की सेल है, वीकली सेल है, कोई भी प्रकार की सेल है, उसमें कुछ आइटम्स है जो देखो यहाँ पे एक तारीख को 10 शैम्पू बिके हैं, 15 शैम्पू बेचे हैं, 40 हैंड वाश बेचे हैं। ये हम पूरी महीने की सेल लगा के चलते हैं, ठीक है। पूरे महीने में हमने बेचने हैं, ये टारगेट है यहाँ पे। इसको मैं थोड़ा सा नज़दीक कर लेता हूँ और ये देखिए ये टारगेट है। शैम्पू 50 बेच सकते हैं मैक्सिमम, हैंड वाश का टारगेट 120 का है, वॉशिंग पाउडर का है 40 का टारगेट। इस प्रकार से टारगेट फिक्स करें और सेल भी हो गई। तो ये सेल टारगेट से कितनी डाउन है या कहीं अप तो नहीं चली गई, तो हम किस प्रकार चेक करेंगे भाई, यहाँ पे तो अलग-अलग है, इनको सभी को टोटल करेंगे, सम तो करना पड़ेगा ना। और सबसे आसान तरीका होता है उसका Pivot Table. तो हम यहाँ पे Pivot Table ले लेते हैं, हम इसी सेल पे आ जाते हैं, यहीं पे Pivot Table लेंगे, इंसर्ट करेंगे, Pivot Table पे जाएंगे और हमने डाटा रेंज ये वाली उठा लेनी है। डाटा रेंज आ गई, एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे ले लेते हैं इसी पे, ताकि हमको पता चलता रहेगा, और ओके कर देंगे। Then यहाँ पे Pivot Table आपके पास आ गई। अब इस Pivot Table के अंदर हमको चाहिए भाई आइटम, हमने ले लिया, सारे आइटम हमारे पास आ गए और उनकी टोटल सेल।
आ गई कंप्लीट। तो इस टेबल को हम नीचे रख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे बूम जो ब्रूम है हमारी पिचासी सेल करी है, जबकि टारगेट कितना है ब्रूम का, तीन सौ का है। नहीं तीन सौ तो ब्रश है, ब्रूम का नब्बे का टारगेट है। सही सेल है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, बहुत सारे आइटम हो सकते हैं, तो कंपेयर करने में दिक्कत आती है। फिर हम कैसे कंपेयर करते हैं, हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं। हम करते हैं इक्वल टू वी लुकअप, और वी लुकअप का फॉर्मूला तो आपने सीखा होगा। सीधा सीधा हम यहाँ पे ले लेते हैं लुकअप वैल्यू, टेबल अरे ये हो गया हमारा, इसको हम फिक्स कर लेते हैं। उसके बाद कॉलम इंडेक्स नंबर दो, मैं यहाँ पे आपको वी लुकअप नहीं सिखा रहा हूँ, वी लुकअप आपने सीखना है तो मैंने बहुत सारे वीडियो डाले हैं वी लुकअप के ऊपर, आप कंप्लीट सीख सकते हैं, ठीक है। वी लुकअप हमने लगाया, एंटर प्रेस करेंगे तो देखो यहाँ पे बूमरैंग की यहाँ से वैल्यू उठा ली कि कितना टारगेट है, इसको हम नीचे तक ड्रैग कर लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ भी सही है, यहाँ भी सही है, यहाँ सही नहीं है भाई, यहाँ तो 125 की सेल कर दी, यानी कि पाँच एक्स्ट्रा हैंड वाश भेज दिए, कहाँ से भेज दिए। तो इस प्रकार से हमको क्या करना पड़ा, Pivot Table के साथ साथ फॉर्मूला भी लगाना पड़ा। हम चाहें कि फॉर्मूला ना लगाना पड़े, ये वाली फील्ड भी Pivot Table के अंदर जुड़ जाए तो आसान पड़ जाएगा ना। तो इस तरह की दो सीट्स, दो टेबल या दो वर्कबुक हमने एक साथ एक Pivot Table में जोड़नी है तो उसकी रिलेशनशिप बनाएंगे। और रिलेशनशिप बनाने के लिए मैं सबसे पहले आपको बता दूं, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूं। दोनों टेबल्स में या दोनों सीट्स में कम से कम एक फील्ड कॉमन होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे आइटम्स की फील्ड कॉमन है, तीन टेबल्स हैं तो तीनों में आपकी एक फील्ड कॉमन होनी चाहिए। जैसे इसमें आइटम्स हैं, दूसरी के अंदर या तो इसमें कॉमन हो या इसमें कॉमन हो, यदि तीन टेबल्स का हमने रिलेशन बनाना है तो। तो उसके लिए सबसे पहले तो Pivot Table लेते हैं, फिर रिलेशन बनाते हैं। लेकिन इनको पहले हमने टेबल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल ये डाटा में है, हमने इसको करना पड़ेगा टेबल लुक के अंदर। हम कर देते हैं सेलेक्ट करके, करेंगे कंट्रोल टी, यहाँ पे कर देंगे हम my table as header, then okay. ये किस नाम से, टेबल फोर के नाम से हो गया। इसको हम जो भी नाम देना चाहिए यहाँ से नाम दे सकते हैं, या टेबल फोर छोड़ देंगे। इसी प्रकार इसको भी हम करेंगे control T, table as header, ये हो गया टेबल फाइव के नाम से। अब इधर आएंगे, इंसर्ट में जाएंगे, Pivot Table, और यहाँ पे हम इस टेबल को सेलेक्ट कर दें या इसका नाम लिख दें। ये टेबल फोर थी ना, देखो मैं इसको पूरे डाटा रेंज को सेलेक्ट करता हूँ और ये देखो ऑटोमेटिक नाम आ गया टेबल फोर, एग्जिस्टिंग वर्कबुक। और साथ में अब हमने एक और ऑप्शन क्लिक करना है, वो है add this data to the data model. इसको Data Model में लेना है हमने, यहाँ पे चेक करेंगे, ओके कर देंगे, राइट। टेबल आ गई हमारे पास। अब देखिए Data Model में करने से क्या होगा। Data Model में जैसे ही करेंगे, यहाँ पे हमारे पास देखो सारी टेबल्स आ जाएंगी। यहाँ पे ऑल पे जाएंगे तो जितनी भी टेबल्स हमारे पास है, फिलहाल ये टेबल्स तो नहीं है, पहले बनाई होंगी ये, या किसी और फाइल में मैंने बना रखी है। मैंने बनाई फिलहाल चार और पाँच। देखो चार नंबर में हमारी ये सारी फील्ड है और पाँच नंबर की हमारे पास दो फील्ड है।
हम क्या करते हैं, यहाँ पे आइटम्स को उठा के इधर रख लेते हैं, सारे आइटम आ गए। अब यहाँ से टोटल सेल भी हम उठा लेते हैं, जो सेल यहाँ पे हुई है। अब इधर की सेल देखिए, यहाँ वाली सेल, ये है टारगेट टेबल फाइव के अंदर, मैं इसको भी उठा के यहाँ पे रखता हूँ। देन अब देखो इसके नीचे हम देखेंगे तो ये एक सम कर दिया किसी भी एक वैल्यू का और लगभग सारा एक जैसा सा कर दिया, ठीक है ना। कंप्लीट टारगेट का सम है ये, सभी इनका जो टोटल है ना इसका सम कर दिया और सभी में सेम दिखा दिया। हमको ये नहीं चाहिए, हमको रिलेशन बनानी है। सबसे पहले तो इन टेबल की रिलेशन बनाएंगे तब ये आएगा। और रिलेशन बनाने के लिए देखो यहाँ भी ऑप्शन नज़र आ रहा है, क्योंकि हमने अलग-अलग टेबल लिए तो यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, या फिर एनालिसिस में जाएंगे आपको दिखेगा यहाँ पे रिलेशन के लिए, यहाँ पे क्लिक करें। हमने रिलेशन बनानी है, न्यू बनानी है, इसको पहले हम हटा देते हैं, ये सारा डिलीट कर देते हैं जो भी हमारे पास है। अब करेंगे न्यू पे क्लिक और यहाँ से हम चले जाते हैं, लेते हैं टेबल फोर और इसकी जो कॉमन फील्ड है वो है आइटम्स। फिर लेते हैं हम टेबल फाइव और इसकी कॉमन फील्ड भी आइटम है, कर देंगे ओके। आ गई हमारे पास, यहाँ से क्लोज कर देते हैं इसको। अभी देखो यहाँ पे सेम टू सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करते हैं, हम यहाँ से इसको हटाते हैं, जो भी फील्ड हमने ली थी टेबल फाइव के अंदर टारगेट को हटा देते हैं, और टेबल फोर के अंदर हमने लिया था टोटल और आइटम, ठीक है। हमने रिलेशनशिप बना ली, अब पहले ही बना लें, मैंने बाद में आपको बना के इसलिए बताया कि रिजल्ट क्या दिखाता है, ठीक है। अब हम वापस से जाएंगे टेबल फाइव के अंदर और यहाँ से हम आइटम उठा के यहाँ पे रख देंगे। अब टेबल फोर का हमने टोटल लेना है, आ गया। हमने आइटम किसका लिया, टेबल फाइव का लिया था। अब टोटल किसका दिखा रहा है, टेबल फोर का दिखा रहा है। यहाँ से हम टेबल फाइव का टारगेट उठाएंगे, यहाँ सब में रख देंगे, ये उसका टारगेट आ गया, कंप्लीट सही आ गया। आराम से मैच कर लेंगे, हमको वीलुकअप लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। चलो अब चलते हैं हम यहाँ पे। अब देखो इसके लिए हम फिर से pivot table लेते हैं, लेकिन इसको भी पहले हमने टेबल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। टेबल टेबल फॉर्मेट में लेंगे, सेलेक्ट करेंगे और इसको कर देंगे हम कंट्रोल टी। इसका नाम भी हम दे देंगे, इसका नाम मैं दे देता हूँ यहाँ पे, इस बार टेबल सिक्स नहीं रखेंगे, इसका नाम दे देते हैं हम प्लेयर। एंटर प्रेस करेंगे और इसको भी टेबल बना लेते हैं, control A control T, my table has header, okay, और इसका नाम मैं डाल देता हूँ पेमेंट। कंप्लीट। दोनों को हमने टेबल बना लिया अलग अलग सीट में है। अब इस टेबल पे कहीं भी रहेंगे हम और चले जाएंगे इंसर्ट के अंदर Pivot Table. देखो ये डाटा ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया, प्लेयर्स के नाम की यहाँ पे लिस्ट आ गई। हम न्यू वर्कबुक में इस बार नई वर्कशीट में Pivot Table क्रिएट करेंगे और इसको भी चेक करेंगे। ओके, आ गई हमारी Pivot Table.
अब उसी प्रकार इसका भी रिलेशन बनाएंगे, लेकिन पहले हमने कौन-कौन सी फील्ड लेनी है वो देख लें। हमने कैसे देखना है, हमने ये देखना है कि कौन सा प्लेयर कौन सी टीम में है या किस टीम में कौन-कौन से प्लेयर हैं, हम उसी हिसाब से ले लेंगे। हम पहले टीम को चुन लें और फिर प्लेयर चुन लें, या फिर टीम को हम कॉलम्स में रख दें। ठीक है, सारी टीम्स भी यहाँ पे आ गई और उनके प्लेयर्स भी आ गए। अब एक बार हम इनकी पेमेंट लेके देखें तो पहले तो हम यहाँ पे कॉलम्स को यहाँ पे हटा देते हैं एक बार टीम्स को, और डायरेक्ट हम पेमेंट लेके देखते हैं। ऑल पे जाएंगे और यहाँ से हम ले लेते हैं टेबल पेमेंट की, और यहाँ से पेमेंट यहाँ पे वैल्यू में रखते हैं। देखिए वही परेशानी वही दिक्कत आ रही है ना। क्या किया उसने, सभी पेमेंट्स को जोड़ के और सभी का सम यहाँ पे दिखा दिया। तो क्या करना पड़ेगा, हमको रिलेशन बनाना पड़ेगा। यहाँ से बनाते हैं, इस बार क्रिएट करेंगे, टेबल चुनेंगे हम, प्लेयर या पेमेंट का पहले हमने चुना, और यहाँ पे करेंगे हम क्या कॉमन है, प्लेयर नेम कॉमन है, और दूसरा हमारा प्लेयर्स के अंदर यहाँ भी प्लेयर नेम कॉमन है। ओके कर देंगे। देखो जैसे हमने ओके किया यहाँ पे, इसने बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप सारी वैल्यू चेंज कर दी। जितनी उनकी पेमेंट थी वो पेमेंट यहाँ पे कंप्लीट जोड़ ली। अब यदि हम पेमेंट या प्लेयर वाली टीम में से दूसरी फील्ड भी उठाते हैं टीम वाली, देन अब देखो इसको पहले ऊपर नीचे करते हैं सेट, सही सा दिखेगा ये लो। अब सी एस के टीम के ये प्लेयर जिनकी टोटल पेमेंट ये बन रही है, इसी प्रकार डी सी के, के के आर के, एम आई के, सभी प्लेयर्स की जितनी भी पेमेंट थी, यहाँ पे देखिए पेमेंट अलग-अलग थी। एस जैक्शन की चेक करते हैं, यहाँ पे 25 थी एक्स जैक्शन की, फिर नीचे फिर से एक बार 25 थी, फिर और नीचे देखते हैं, फिर यहाँ पे 50, कितनी 50 है ना, और टोटल कितनी आ गई यहाँ पे देखिए। एस जैक्शन कौन सी टीम के अंदर है, एस जैक्शन का नहीं पता कौन सी टीम में, ये रहा एस जैक्शन, टोटल 100 होगी ना, 25, 25 एंड 50। तो हम रिलेशन बना के एक सीट की या दूसरे सीट से रिलेशन बना के हम एक ही Pivot Table पे उन सीटों को यूज़ कर सकते हैं, दो या दो से ज़्यादा को। इसके अलावा हम पावर Pivot Table किस प्रकार बनाएंगे, पावर क्वेरी का किस प्रकार यूज़ करेंगे, तो आगे हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि हम पावर क्वेरी से पावर Pivot Table कैसे जनरेट करेंगे, एक अच्छा टेबल relationship कैसे जनरेट करेंगे, राइट। आई होप वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में लिख के बताएं, हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।